दोस्तों, कुछ दिन पहले गूगल के तरफ से google wallet launch किया गया है, जो कि इंडिया के बाहर के देशों के लिए लॉन्च किया गया है। फिलहाल इंडिया में google wallet launch नहीं किया गया है, लेकिन कुछ दिनों के बाद आपको इंडिया में भी google wallet देखने को मिलने वाला है। तो इसी तर्ज पर यानी कि google wallet के तर्ज पर ही सैमसंग ने samsung wallet launch किया है, जिसमें कि आप लोग मनी को ऐड करके कहीं भी पेमेंट कर सकते हैं। जैसे कि अभी आप लोग फ़ोन पे, अमेजॉन पे या पेटीएम या फिर मोबीक्विक का वॉलेट यूज करते हैं और उसमें आप लोग मनी को ऐड करके कहीं भी पेमेंट कर सकते हैं। उसी तरीक़ा से आप लोग यहाँ पर samsung wallet में भी मनी को ऐड करके कहीं भी पेमेंट कर सकते हैं। लेकिन यहाँ पर सबसे अच्छी बात है कि samsung wallet में आप लोग डेबिट कार्ड या फिर क्रेडिट कार्ड को भी ऐड कर सकते हैं और कहीं भी टैप करके पेमेंट कर सकते हैं। यदि आपका मोबाइल एनएफसी सपोर्टेड है तो फिर आप लोग samsung wallet के माध्यम से टैप करके पेमेंट कर पाएंगे, जो कि आपको और भी wallet app में देखने को नहीं मिलता है। जैसे कि आप फ़ोन पे, अमेजॉन पे या फिर पेटीएम या फिर मोबीक्विक का वॉलेट यूज करते हैं तो उसमें आपको टैप करके पेमेंट करने का ऑप्शन नहीं मिलता है, लेकिन आप लोगों को samsung wallet में टैप करके पेमेंट करने का ऑप्शन देखने को मिलने वाला है। इसके अलावा सैमसंग का कहना है कि samsung wallet में हाई सिक्योरिटी दिया गया है। अब यह सिक्योरिटी क्या है, जब samsung wallet india में लॉन्च किया जाएगा उसके बाद हम इसके बारे में डिटेल में बात करेंगे। इसके अलावा दोस्तों यहाँ पर samsung wallet फिलहाल इंडिया के लिए लॉन्च नहीं किया गया है, इंडिया के बाहर के देशों के लिए लॉन्च किया गया है, जिसमें से छः देशों में ही samsung wallet launch किया गया है। ये छः देश हैं France, Germany, Italy, Spain, UK और यूएस। तो फिलहाल इंडिया में यह लॉन्च नहीं किया गया है, लेकिन कुछ दिनों के बाद आपको इंडिया में भी samsung wallet देखने को मिलने वाला है। अभी आप लोग सैमसंग का samsung pay use करते होंगे तो samsung pay में ही आपको वॉलेट का भी ऑप्शन देखने को मिलने वाला है।
दोस्तों अभी आप सैमसंग का Samsung Pay use करते होंगे तो यहाँ पर आप लोग कोई भी डेबिट कार्ड या फिर क्रेडिट कार्ड को ऐड करके पेमेंट कर सकते हैं। इसके अलावा Samsung Pay में आप लोग यूपीआई आईडी भी बना सकते हैं और बैंक अकाउंट को लिंक करके कहीं भी Samsung Pay के माध्यम से पेमेंट कर सकते हैं, किसी को भी यूपीआई के माध्यम से पैसा ट्रांसफ़र कर सकते हैं। इसके अलावा आप इस तरीका से इसको स्क्रॉल करेंगे तो यहाँ पर देखिए नीचे में आपको ऑप्शन मिलता है मोबाइल रिचार्ज करने के लिए, बिजली बिल जमा करने के लिए, इसके अलावा डीटीएच का रिचार्ज करने के लिए, साथ ही यहाँ पर लैंडलाइन, ब्रॉडबैंड, इसके अलावा यहाँ पर गैस बिल पेमेंट करने के लिए और यहाँ पर और भी ऑप्शन दिया गया है, जैसे कि यहाँ पर आप लोग क्रेडिट कार्ड का बिल भी पेमेंट कर सकते हैं। तो यहाँ पर बहुत सारा ऑप्शन देखने को मिलता है। इसके बाद यहाँ पे ऑप्शन आपको देखने को मिलता है पे का, आप पे पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर देखिए कोई भी आप डेबिट कार्ड या फिर क्रेडिट कार्ड को इसमें लिंक कर सकते हैं और कहीं भी पेमेंट कर सकते हैं। यदि आपका मोबाइल एनएफसी सपोर्टेड है तो आप लोग फिर टैप करके भी पेमेंट कर सकते हैं। इसके बाद यहाँ पर देखिए यूपीआई का भी ऑप्शन आपको मिलता है, तो आप लोग यहाँ पर यूपीआई के माध्यम से भी पेमेंट कर सकते हैं। इसके बाद यहाँ पर देखिए आपको ऑप्शन मिलता है थ्री डॉट का, आप थ्री डॉट पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पर देखिए तीन ऑप्शन दिया गया है। सबसे पहला यहाँ पर है क्रेडिट ऑब्लिक डेबिट कार्ड, तो आप लोग यहाँ पर कार्ड को ऐड कर सकते हैं और पेमेंट कर सकते हैं। इसके बाद यहाँ पे ऑप्शन है भीम यूपीआई का, जिसमें कि आप लोग यूपीआई के माध्यम से पेमेंट कर सकते हैं। इसके बाद दोस्तों यहाँ पर देखिए तीसरा ऑप्शन है वॉलेट का, आप वॉलेट पर क्लिक करेंगे तो दोस्तों यहाँ पर देखिए आप लोग पेटीएम को samsung pay के साथ लिंक कर सकते हैं। यदि आपका पेटीएम में अकाउंट है तो फिर आप लोग पेटीएम वॉलेट के माध्यम से यहाँ पर samsung pay के द्वारा कहीं भी पेमेंट कर सकते हैं। तो जब यहाँ पर सैमसंग की तरफ से samsung wallet launch किया जाएगा तो यहाँ पर आपको samsung wallet का भी ऑप्शन देखने को मिलने वाला है। इसके बाद दोस्तों यहाँ पर देखिए ऑप्शन दिया हुआ है सैमसंग रिवार्ड का, आप इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपको रिवार्ड पॉइंट शो करेगा। यदि आप samsung pay के माध्यम से कोई भी बिल पेमेंट करते हैं या फिर samsung pay के माध्यम से कोई भी पेमेंट करते हैं तो आपको रिवार्ड पॉइंट मिलता है। यहाँ पर देख सकते हैं हमारा कोई भी रिवार्ड पॉइंट फिलहाल नहीं है, तो आप लोग यहाँ पर रिवार्ड पॉइंट को रिडीम भी कर सकते हैं, यहाँ पर रिडीम पॉइंट पर क्लिक करके। इसके बाद यहाँ पर देखिए बिल पेमेंट और रिचार्ज करने का ऑप्शन आपको मिलेगा। साथ ही यहाँ पर देखिए आपको गिफ्ट कार्ड का ऑप्शन मिलता है, तो आप लोग यहाँ पर गिफ्ट कार्ड परचेज कर सकते हैं और किसी को भी गिफ्ट कार्ड सेंड कर सकते हैं। इसके बाद यहाँ पे ऑप्शन आपको मिलता है क्रेडिट स्कोर का, तो आप अपना क्रेडिट स्कोर भी चेक कर सकते हैं। इसके बाद यहाँ पे ऑप्शन है फास्टैग रिचार्ज का, तो आप लोग यहाँ पर फास्टैग रिचार्ज भी कर पाएंगे। तो आपको ये सब ऑप्शन यहाँ पर देखने को मिलता है। इसके बाद दोस्तों यहाँ पर samsung pay के होम पेज पर ही आपको डेबिट कार्ड और क्रेडिट कार्ड ऐड करने का ऑप्शन आपको मिलता है। भीम यूपीआई अकाउंट को मैनेज करने का ऑप्शन मिलता है। इसके बाद दोस्तों यहाँ पर देखिए वॉलेट का ऑप्शन दिया हुआ है। जब सैमसंग की तरफ से samsung wallet india में लॉन्च किया जाएगा तो आपको यहाँ पर ऑप्शन देखने को मिलेगा।
तो दोस्तों यहाँ पर सैमसंग की तरफ से यह नया अपडेट जारी किया गया है। उम्मीद है कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। लाइक करना मत भूलिएगा। फिर मिलता अगले वीडियो में, तब तक के लिए अपना बहुत ख्याल रखिए। बाय, टेक केयर।